हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है RICE Smart Hindi YouTube channel पर। मैं TARUNA BHARDWAJ आज आपको बताऊंगी एस्ट्रॉइड्स क्षुद्रग्रह किसे कहते हैं। तो आइए समझते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे सोलर सिस्टम में बहुत सारी सॉलिड बॉडीज़ घूमती रहती हैं, लेकिन उनमें से ये जो चट्टानें हैं, चट्टानें होती हैं, इनकी संख्या कभी भी फिक्स नहीं होती। कभी ये 2 लाख तक की संख्या में पहुंच जाते हैं, कभी ये 40,000 मिलते हैं। तो लेकिन आपसे कभी भी एग्जाम में इनकी संख्या नहीं पूछा जाता। ज़्यादातर ये पूछा जाता है क्या है एस्ट्रॉइड्स, तो चट्टानें होती हैं एस्ट्रॉइड्स। अब बात करते हैं कहाँ पर मिलती है, तो हमारे यूनिवर्स में मिलेंगी, लेकिन यूनिवर्स में किस लोकेशन पर मिलती है, तो ये है हमारा सूर्य। सूर्य के सबसे नियरेस्ट है आपका मरकरी, फिर वीनस है, अर्थ है और फिर मार्स है। इसके बाद आती है हमारे एस्ट्रॉइड्स बेल्ट। तो यहाँ पर ये आपके मार्स, मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह के बीच में, ये मार्स है आपका और ये जुपिटर है, इसके बीच में ये चट्टानें घूमती रहती हैं, इन्हीं को हम एस्ट्रॉइड्स बोलते हैं, क्षुद्रग्रह बोलते हैं। और इन्हीं का एग्जाम में बार-बार यही एक रिपीटेड क्वेश्चन आता है कि क्षुद्रग्रह किन दो ग्रहों के बीच में पाए जाते हैं। तो याद रखेंगे मंगल और बृहस्पति की कक्षा के बीच में जो चट्टानें मिलती हैं उनको हम क्षुद्रग्रह एस्ट्रॉइड्स कहते हैं। इसी के अलावा आप थोड़ा सा देख लीजिए, सबसे न्यू-, जो नियरेस्ट है वो है हमारा मरकरी, फिर हमारा Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune और प्लूटो। प्लूटो के बारे में आप जानते हैं, प्लूटो जो पहले प्लेनेट हुआ करता था, लेकिन अब वो ड्वार्फ प्लेनेट है, अब वो बौना ग्रह क्यों? क्योंकि वो वरुण ग्रह की कक्षा में प्रवेश करता था। आप जानते हैं हम ग्रह किसको कहते हैं? ऐसी सोलर, ऐसी सो-, सॉलिड बॉडीज जो सूर्य के चारों तरफ घूमती है, लेकिन निश्चित दिनों में पृथ्वी की तरह 365 दिन में घूमती है पृथ्वी, और हर 4 साल के बाद 366 दिन में घूमती है, लेकिन ये भी फिक्स है, डायरेक्शन फिक्स हो पृथ्वी की तरह। जैसे पृथ्वी हमेशा पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, उन्हीं को हम ग्रह कहते हैं, ठीक है ना। और अपने फिक्स रास्ते पर, ऑर्बिट भी फिक्स है, तो ऐसी सॉलिड बॉडीज जो सूर्य के चारों तरफ घूमती हैं लेकिन निश्चित दिनों में, निश्चित कक्षा में और निश्चित रास्ते पर, उसको हम बोलते हैं ग्रह, ठीक है। तो जो ये हमारा प्लूटो है, ये क्या करता था, इसके बाकी चीजें तो ठीक थी, लेकिन ये नेपच्यून के रास्ते में इंटरसेक्ट करता था, प्रवेश करता था। इसीलिए हमने क्या किया, प्लूटो को ग्रहों की श्रेणी से हटाकर ड्वार्फ प्लेनेट बौने ग्रहों की श्रेणी में रख दिया, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना आप, क्षुद्रग्रह का क्या है, चट्टाने हैं, किन दो ग्रहों के बीच में मिलती हैं, मंगल और बृहस्पति की कक्षा के बीच में ये पाई जाती हैं और कहीं भी नहीं पाई जाती। तो वेरी इंपॉर्टेंट है यही इसका फैक्ट। इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए RICE Smart Hindi YouTube channel पर लगातार बने रहिए। Thank you and good luck.